नमस्कार, मैं जनपद Shriom Gautam. जिस तरीके से Maharashtra में पसोटावादी सरकार चल रही है और उस पसोटावादी सरकार का सबसे बड़ा प्रवक्ता है संजय राउत, लेकिन संजय राउत के ऊपर अब ED का शिकंजा कसने लगा है। ED ने दरअसल संजय राउत की पत्नी Varsha Raut को पिछले एक महीने के दौरान या कहें डेढ़ महीने के दौरान तीन नोटिस भेजे हैं उनके सामने पेश होने के लिए, और यह मामला है पीएमसी बैंक घोटाले वाला, पंजाब Maharashtra कोऑपरेटिव बैंक घोटाला, जो करीब करीब साढ़े छः हज़ार करोड़ रुपए का घोटाला होना था, लेकिन बाद में इसको रोक लिया गया और इसकी वजह से ये करीब साढ़े तीन हज़ार करोड़ का घोटाला हो चुका है अब तक। इस मामले में सीधे तौर पर संजय राउत की पत्नी को नोटिस भेजे जाने के पीछे क्या कारण है वो भी हम आपको बताएंगे। संजय राउत की पत्नी Varsha Raut को ये जो नोटिस भेजे गए हैं, ये पहला नोटिस भेजा गया था नवंबर के चौथे सप्ताह में, दूसरा नोटिस भेजा गया दिसंबर के पहले सप्ताह में, और तीसरा नोटिस अब भेजा गया है दिसंबर के चौथे सप्ताह में। और Varsha Raut को उनतीस दिसंबर को पेश होना है ED के सामने और जवाब देने पड़ेंगे कि Varsha Raut के खाते में करीब साठ लाख रुपए या पचपन साठ लाख रुपए क्यों ट्रांसफ़र किए प्रवीण राउत ने या प्रवीण राउत की पत्नी माधुरी राउत ने। ये जो प्रवीण राउत है, इससे ED पहले पूछताछ कर चुकी है और इसका सीधा संबंध है एसडीआईएल यानी कि उस बधवा ग्रुप से जो कि इस पूरे के पूरे खेल में बड़ा घोटाला करने वाला था और बड़ा घोटाला जिसने शुरू कर दिया था। दरअसल एक रियल एस्टेट कंपनी है ये, और ये पीएमसी बैंक से फर्जी खाते बनाकर लोन उठा रही थी और इसकी भनक जैसे ही आरबीआई को लगी, आरबीआई ने उन खातों पर रोक लगा दी और एक व्यक्ति द्वारा पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा निकालने पर भी रोक लगाई थी, जो अब बढ़ाकर एक लाख कर दी गई है। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि पीएमसी बैंक में ज़्यादातर जो खातेदार थे वो बुजुर्ग लोग थे, सीनियर सिटीजन थे, और उनका पूरा पैसा इस पूरे घोटाले के दौरान चपट कर लिया गया। अस्सी प्रतिशत लोगों का पैसा अभी भी फंसा हुआ है और इसमें जिस तरीके से संजय राउत की पत्नी एक बेनिफिशरी के रूप में दिख रही है, उसके बाद bharatiya janata party ने संजय राउत से सवाल करना शुरू कर दिया है। संजय राउत पर सवाल उठाए किरीट सोमैया ने, और किरीट सोमैया ने सीधे तौर पर पूछा संजय राउत से कि संजय राउत ये बताइए, क्या आपकी पत्नी को पिछले डेढ़ महीने के दौरान तीन नोटिस मिले हैं? अगर मिले हैं तो क्यों मिले हैं, किस वजह से मिले हैं? और ED अगर पीएमसी घोटाले में आपसे कुछ जानना चाहती है, सीधे तौर पर नैतिक तौर पर आपको यह बताना ही पड़ेगा कि ऐसा क्या राज है, कौन सा फ़ायदा आपने पीएमसी बैंक को दिलाया था, जिसके एवज में आपको इतनी बड़ी रकम ट्रांसफ़र की गई है। अब इस पूरे मामले में संजय राउत की भी बौखलाहट सामने आई। संजय राउत ने एक ट्वीट कर दिया, आज देखें जरा किसमें कितना है दम, इस तरीके से। और बाद में संजय राउत ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में आकर संजय राउत ने दावा किया कि हमें कोई नोटिस नहीं मिला है और ये BJP वालों का ड्रामा है। अगर नोटिस आता भी तो आता भी है तो ये राजनीतिक तौर पर होगा और राजनीतिक दुश्मनी निभाने के लिए ED का इस्तेमाल किया जा रहा है, ये हमें पहले से पता है। दरअसल इससे पहले शिवसेना के ही एक अन्य नेता प्रताप सरनायक के ऊपर भी ED कार्रवाई कर चुकी है और उसमें भी एक बड़ा घोटाला सामने आया था कि किस तरीके से प्रताप सरनायक ने कई घोटाले किए थे और उनमें से एक घोटाले में उसको बड़ी रकम मिली थी रिश्वत के तौर पर। उसी तरीके से जैसे कि Varsha Raut के खाते में एक बड़ी रकम आती हुई दिख रही है और इस वजह से अब शिवसेना बैक फुट पर आती हुई दिख रही है। खासकर शिवसेना का जो सबसे ज़्यादा बड़बोला शकुनी पुरुष है यानी कि संजय राउत, वो बैकडोर पर बैक फुट पर आता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि जिस तरीके से ये चार से पाँच हज़ार करोड़ का घोटाला है, जो कि जिसका क्वांटम साढ़े छः हज़ार करोड़ हो सकता था, लेकिन उसको बीच में आरबीआई की कार्रवाई से रोका गया और उसकी वजह से तमाम जो खातेदार थे उनका पैसा पूरी तरीके से साफ होने से बच गया। लेकिन ये घोटाला एक बड़ा घोटाला था, क्योंकि ज़्यादातर जो बैंकों में या इस तरीके के कोऑपरेटिव बैंक में जमा करने वाले लोग होते हैं वो छोटी-छोटी आमदनी वाले लोग होते हैं, जो कि बड़ी बैंकों में न जाकर छोटी बैंकों की बेहतरीन स्कीम देखकर उसमें पैसा लगा देते हैं। उसका खामियाजा उन्हें बाद में भुगतना पड़ता है। सीधे तौर पर यह सारी जानकारी अब सामने आने के बाद में संजय राउत के पक्ष में एक तरफ एनसीपी इसके साथ में शिवसेना के नेता संजय राउत का पक्ष लेती हुई दिख रही है। अनिल देशमुख ने ये कहा कि इससे पहले ED का राजनीतिक तौर पर इस्तेमाल हमने नहीं देखा था, लेकिन अब चूंकि ऐसा हो रहा है तो ये ED को राजनीतिक तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। Maharashtra के नेताओं को निशाना बनाया जा रहा है, खासकर महाविकास अघाड़ी के नेताओं को निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है। वहीं दूसरी तरफ प्रफुल्ल, प्रफुल्ल पटेल ने कहा कि ये सब राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता की वजह से हो सकता है। संजय राउत बहुत अच्छे आदमी है और आगे जांच के बाद दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। वैसे प्रफुल्ल पटेल के बारे में अगर बताएं तो ये भी एक बड़े घोटाले में आरोपित है, जो कि delhi का एयरपोर्ट के ठेके को लेकर हुआ था और इसका क्वांटम बहुत ज़्यादा था, करीब करीब ये साठ से सत्तर हज़ार करोड़ रुपए का घोटाला था। बाद में इसकी जांच काफ़ी धीमे हो गई, लेकिन शुरुआती जांच और प्राइमा फेसी तौर पर प्रफुल्ल पटेल उसमें सीधे तौर पर दोषी ही दिख रहे थे। तो यहाँ जितने लोग सामने आकर संजय राउत की संजय राउत के पक्ष में बयान देते हुए दिख रहे हैं, वो सब के सब या तो घोटालों में लिप्त है या घोटालों में उनका नाम भी आता हुआ दिख रहा है। यानी कि एक दूसरे को बचाने की कोशिश अब Maharashtra में होती हुई दिख रही है, चाहे संजय राउत हो, चाहे उद्धव ठाकरे हो, चाहे आदित्य ठाकरे हो, प्रफुल्ल पटेल हो या अनिल देशमुख जैसे लोग हों, ये सब के सब जानते हैं कि अगर इन्होंने कुछ काले कारनामे किए हैं तो उसकी आंच इनके ऊपर आनी ही आनी है। और ये ये कहकर पल्ला नहीं झाड़ सकते हैं कि राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता है या राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता दुश्मनी निभाने के लिए bharatiya janata party ED का इस्तेमाल कर रही है, या फिर ये कह देना कि हमें नोटिस मिला ही नहीं। चूँकि नोटिस अगर नहीं मिला होता तो इस तरीके से न तो संजय राउत प्रेस कॉन्फ्रेंस करते, ना ही वो इस तरीके का ट्वीट करते और ना ही अनिल देशमुख से लेकर प्रफुल्ल पटेल तक इस बारे में कोई जवाब देते। वो सीधे तौर पर किरीट सोमैया के खिलाफ डिफेमेशन का केस कर सकते थे, जैसा उन्होंने कहा कि bharatiya janata party के नेता उन्हें बदनाम करने के लिए इस तरीके की बातें कर रहे हैं, लेकिन ये बदनाम करने के लिए नहीं है। और सीधे तौर पर प्रवीण राउत को चूंकि पहले ED गिरफ्तार कर चुकी है, पूछताछ कर चुकी है, प्रवीण राउत की जो पत्नी है माधुरी राउत, उसी के खाते से ये पैसा Varsha Raut के खाते में ट्रांसफ़र होता है और इस तरीके से ये जो सीधे तौर पर ये जो चेन बनती है, उसी चेन की वजह से ED ने संजय राउत की पत्नी को नोटिस भेजा है। अब सवाल ये उठता है कि जो बड़ी-बड़ी बातें करते हैं वो लोग अगर पंजाब Maharashtra कोऑपरेटिव बैंक के घोटाले में एक बेनिफिशरी के तौर पर दिखाई दे रहे हैं, तो फिर ये किस तरीके की नैतिकता है, किस तरीके की ईमानदारी है और क्या ये भ्रष्टाचार नहीं है? क्योंकि ज़्यादातर केसेस में यही देखने को मिलता है कि चूंकि देश में तमाम कानून है और अपराध करने वाला, घोटाला करने वाला कोई व्यक्ति या संस्था होती है तो वो इन सारी चीज़ों को पहले से ध्यान में रखती है। उन्हें भी पता रहता है कि अगर वो सीधे तौर पर रिश्वत का पैसा डालेंगे तो वो पकड़ में आ जाएंगे और जो लेगा वो भी पकड़ में आ जाएगा। इसीलिए ज़्यादातर मामलों में जो रिश्वत का पैसा है या फिर अपनी पैरवी कराने के लिए, अपने आप को बचाने के लिए बाद में जो रिश्वत दी जाती है, वो पैसा इसी तरीके से कई चैनल के माध्यम से भेजा जाता है और इसी को हवाला भी कहते हैं, इसी को मनी लॉन्ड्रिंग भी कहते हैं कि बिना किसी वजह के अगर आपके खाते में पैसा आ रहा है, आप पैसे का लेन देन कर रहे हैं और उसका कोई वाजिब कारण अगर आप नहीं बता पा रहे हैं तो फिर यही हवाला और मनी लॉन्ड्रिंग कहलाता है। धन शोधन का जो कानून है, ED का जो एक्ट है, वो इसी पर काम करता है। और अगर इसको संजय राउत ये कहें कि ये राजनीतिक दुश्मनी की वजह से हो रहा है या राजनीतिक विद्वेष की वजह से हो रहा है, तो उनकी समझ पर हंसी आनी चाहिए, क्योंकि या तो उन्हें ED का एक्ट पढ़ लेना चाहिए या फिर उन्हें पूरा का पूरा भ्रष्टाचार से संबंधित जितने कानून हैं उनका गहनता से अध्ययन करना चाहिए और समझ लेना चाहिए कि मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में ED कार्रवाई करता ही करता है।
और इससे उन लोगों को भी जानकारी हो जाएगी जो सुनते होंगे कि ये ED की कार्रवाई हो रही है, ED क्यों इसमें आया। ED दरअसल अगर कोई भी क्रिमिनल केस पे जांच चल रही है और उसमें अगर कहीं से भी पैसे का एंगल है, पैसे का लेन देन का एंगल है या फिर गलत तरीके से पैसे के लेन देन का एंगल है, तो उसमें ED अपने आप एफआईआर दर्ज करके उसमें कार्रवाई शुरू कर देता है। चाहे प्रताप सरनाइक का मामला हो या फिर ये पीएमसी का मामला हो जिसमें प्रवीण राउत, प्रवीण राउत के माध्यम से माधुरी राउत और माधुरी राउत के माध्यम से अब Varsha Raut, Varsha Raut के माध्यम से कुछ लोगों के और नाम आ सकते हैं। और इसी तरीके से जो जांच एजेंसियां हैं वो एक दूसरे से लिंक जोड़ने की कोशिश करती है, क्योंकि उन्हें पता रहता है कि जो भी भ्रष्टाचार का पैसा दिया जाता है, जो बेनिफिशरी के अकाउंट में डाला जाता है, वो कभी भी डायरेक्ट नहीं होता, वो कई लिंक के माध्यम से, कई चेन के माध्यम से होता है। उसमें कई सारी कड़ियाँ होती हैं और उन कड़ियों के खातों को जोड़कर ही, उन कड़ियों के खातों का अध्ययन करके ही ED या सीबीआई किसी निष्कर्ष तक पहुंच सकती है। लेकिन यहाँ ये कहना कोई अतिशयोक्ति नहीं होगा कि ये जो साढ़े चार हज़ार करोड़ रुपए का जो घोटाला हो चुका है पीएमसी का, इसमें अगर बेनिफिशरी के तौर पर संजय राउत की पत्नी को पैसा मिलता हुआ साफ दिख रहा है, जिसको लेकर उसे जवाब देना पड़ेगा उनतीस दिसंबर को ED के सामने, उसमें अब संजय राउत उद्धव ठाकरे के जो किरकिरी हो रही है, जो बेइज्जती हो रही है, उससे बचने के लिए वो राजनीतिक विद्वेष या फिर ये कहकर के राजनीति की वजह से वो भाजपा का विरोध करते हैं इसलिए उनको निशाना बनाया जा रहा है, वो आसानी से बच नहीं सकते हैं। और अगर एनसीपी के नेताओं की बात की जाए तो वो पहले ही पूरे Maharashtra को पता है कि वो दूध के धुले नहीं हैं। ज़्यादातर एनसीपी के नेताओं पर भ्रष्टाचार के तमाम आरोप हैं, जिन पर केसेस चल रहे हैं, जिन पर जांच चल रही है। और ऐसी स्थिति में अब Shiv sena के नेताओं का नंबर भी शुरू हो चुका है। देखना होगा कि आने वाले दिनों में और किसका नंबर आता है और किसको ED का समन जाता है। जय हिंद, जय भारत।